सिटी मजिस्ट्रेट डॉक्टर विश्राम को पाकिस्तान के कराची शहर से धमकी भरी फोन कॉल आई थी। ये कॉल वाराणसी के छावनी क्षेत्र स्थित एक होटल के मालिक ने कराई थी। सबूतों के आधार पर क्राइम ब्रांच ने पूछताछ के लिए गाजीपुर, बिहार और वाराणसी से चार लोगों को गिरफ्तार किया है। सिटी मजिस्ट्रेट डॉक्टर विश्राम को बीते तेरह मार्च की आधी रात पहली बार पाकिस्तान के कोड नंबर से कॉल आई थी। फोन करने वाले ने खुद को पीएमएल ग्रुप का सदस्य बताते हुए Banaras की कोनिया मस्जिद के मुकदमे में एक पक्ष के हक में फैसला नहीं सुनाने पर देख लेने की धमकी दी थी। बाद में भी उसने कई बार फोन किया। एक सप्ताह बाद फिर पाकिस्तान के उसी नंबर से सिटी मजिस्ट्रेट के मोबाइल फोन पर धमकी आई। सिटी मजिस्ट्रेट को पाकिस्तान के नंबर से फोन पर धमकी मिलने के मामले में रविवार को पुलिस ने एक होटल कारोबारी से पूछताछ की। उससे ये जानने की कोशिश की गई कि फोन करने वाले से उसका क्या संबंध है और ऐसा किस कारण से किया गया। पुलिस इस मामले में होटल कारोबारी से जुड़े कई अन्य लोगों से भी पूछताछ की तैयारी में है। उधर क्राइम ब्रांच ने इस मामले में बिहार से भी दो लोगों को पकड़ा है। पुलिस होटल कारोबारी का इतिहास भी खंगाल रही है। चतुर्भुजपुर मोहल्ले में महिलाओं ने देशी शराब की दुकान पर धावा बोल दिया। यहाँ पिछले साल बलिराम साव के मकान में किराए पर देशी शराब की दुकान संचालित हो रही थी। इसे लेकर पहले से ही तनाव था। इस बीच नया आवंटन भी हो गया। रीमा देवी के मकान में देशी शराब की नई दुकान खुल गई। ये देखकर शनिवार को भी हंगामा मचा था, पर कोतवाली पुलिस ने शांत करा दिया। आवंटी ने रातों रात मकान बदल दिया और पंचम गुप्ता के कटरे में शराब की पेटी रखकर रविवार से बिक्री शुरू कर दी। ये देख दर्जनों महिलाओं ने दुकान पर धावा बोल दिया। शराब की पेटी को सड़क पर फेंकने के साथ ही सेल्समैन को मारने के लिए दौड़ा लिया गया। हालाँकि सेल्समैन भाग निकला। तहसीलदार और सीओ ने पुलिस के साथ पहुंचकर मामला शांत कराया। हंगामे के दौरान शराब की बोतलों की लूट मची रही। जीएसटी की विसंगतियों के खिलाफ रविवार को व्यापारियों ने प्रदर्शन किया और इसमें संशोधन की मांग उठाई। लहुराबीर स्थित आज़ाद पार्क में वाराणसी युवा व्यापार मंडल के बैनर तले व्यापारियों ने जीएसटी की दरों को अव्यवहारिक बताया। वाराणसी व्यापार मंडल के अध्यक्ष अजीत सिंह बग्गा ने कहा कि कच्ची मूंगफली पर पाँच प्रतिशत और भुनी मूंगफली पर बारह फीसदी जीएसटी दर लगाई गई है। इससे छोटे और मझले व्यापारियों को नुकसान हो रहा है, जबकि बड़ी कंपनियाँ बाजार पर प्रभुत्व जमाती जा रही हैं।
मड़ुआडीह थाना क्षेत्र के लहरतारा चौराहे पर रविवार की सुबह साइकिल सवार सत्रह वर्षीय किशोर मनीष शर्मा सीमेंट लदी तेज रफ्तार ट्रक की चपेट में आ गया। इससे उसकी मौके पर ही मौत हो गई। वो इंटर का छात्र था और चचेरे भाई सनी के साथ साइकिल से लहरतारा स्थित एनईआर स्टेडियम जा रहा था। टक्कर के बाद सनी बाईं ओर गिरा, जिसके चलते वो बाल बाल बच गया। चालक टक्कर लगने के बाद ट्रक लेकर फरार हो गया। नगर में रविवार को Banaras क्लब द्वारा महिला कार रैली का आयोजन किया गया। इसमें Banaras की पैंसठ महिलाएँ शामिल हुई। रैली का शुभारंभ डीएम योगेश्वर राम मिश्र और एसएसपी की पत्नी नेहा भारद्वाज ने किया। करीब 15 किलोमीटर के सफर में 16 स्थानों से टोकन लेकर पैंसठ प्रतिभागियों को Banaras क्लब पहुँचना था। इस रैली में प्रीतु चौधरी ने बाजी मारी। ओवरऑल प्रदर्शन में क्वीन ऑफ रैली का खिताब शिप्रा श्रीवास्तव ने अपने नाम किया। दूसरे स्थान पर अमिता पोद्दार, तीसरे स्थान पर सविता राठी, चौथे पर अंकिता अग्रवाल रहीं। बेहतरीन थीम के लिए प्रियंका राठी और स्लोगन के लिए स्मिता साहू को पुरस्कृत किया गया। महिला कार रैली का आयोजन माहेश्वरी क्लब और माहेश्वरी कला संस्कृति की ओर से किया गया था। संकट मोचन मंदिर के पीछे भोगाबीर में शुक्रवार की शाम बदमाशों ने हवाई फायरिंग की थी। इस मामले में आसपास के लोगों ने चार लड़कों को पकड़कर पुलिस को सौंप दिया था। घटनास्थल से दो कारतूस बरामद भी हुई थी। मामले में पकड़े गए चारों युवकों को फर्जी फंसाने का आरोप लगाकर आरएसएस प्रचारक चंद्र प्रकाश मौर्य और जिला पंचायत सदस्य सुरेन पटेल के नेतृत्व में युवकों के परिजनों ने लंका थाने पर रविवार को प्रदर्शन किया। इस दौरान पुलिस के खिलाफ नारेबाजी की गई और पुलिस पर असली आरोपी को बचाने का आरोप लगाया गया। पुलिस ने आरोपों से इनकार किया है। शहर के अलग अलग हिस्सों में चोरी करने वाले गिरोह को मड़ुआडीह पुलिस ने रविवार को चांदपुर इंडस्ट्रियल स्टेट स्थित एक बगीचे से गिरफ्तार किया। चोरों के पास से कई मोबाइल, जेवरात समेत डेढ़ लाख रुपए के चोरी के सामान भी बरामद किए गए। पूछताछ करने पर तीनों आरोपियों ने शिवनगर कॉलोनी चांदपुर में पुलिसकर्मी श्री प्रकाश तिवारी के घर चोरी करने की बात भी स्वीकार की। तिवारी के घर इनकी फोटो भी सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई थी। इसके अलावा केंद्रीय विद्यालय Kanchanpur, Paramhans Nagar colony Maduadih, new colony Kakarmatta में कई लोगों के घरों में चोरी की वारदात को अंजाम दिया गया था। वहीं भेलूपुर थाना क्षेत्र में महिला की चेन भी छीनी गई थी। परीक्षाओं में हो रही धांधली के खिलाफ वाराणसी में छात्रों ने सड़कों पर उतरकर अपना गुस्सा जाहिर किया। अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद एबीवीपी के बैनर तले नाराज छात्रों ने रविवार को मार्च निकाला और सरकार के खिलाफ नारेबाजी कर अपना विरोध जताया। छात्रों का मार्च बीएचयू सिंहद्वार से प्रधानमंत्री जनसंपर्क कार्यालय तक जाना था, लेकिन पुलिस ने छात्रों को जनसंपर्क कार्यालय से 200 मीटर पहले ही रोक लिया। विरोध में छात्रों ने वहीं धरना देकर सभा शुरू कर दी।